हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बनाएँगे ये टेस्टी सा khopra pak. तो जन्माष्टमी आने वाली है और जन्माष्टमी पे ये khopra pak ज़रूर बनाया जाता है। बनाने में बहुत ही आसान है और आज हमने इसे बिना घी, बिना मावा, बिना मिल्क पाउडर बहुत ही कम सामान में जल्दी से बनाकर तैयार किया है। तो चलिए बनाते हैं इसे। तो इस तो इस khopra pak को बनाने के लिए यहाँ पर हम ले लेंगे गोला। तो खोपरे को गोला भी बोला जाता है। यहाँ पर ये दो गोले ढाई सौ ग्राम के हैं। यहाँ पर मैंने एक ही गोला लिया है। आप चाहें तो दोनों से भी बना सकते हैं। और इसे आप इस तरह से इसके जो ब्राउन पार्ट है, इसे चाकू से छिलकर निकाल सकते हैं। बहुत ही आसानी से निकल जाता है, लेकिन मैंने इसे आज बिना छिले ऐसे ही बनाकर तैयार किया है। ये ऐसे भी बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होता है। तो इसे हम छोटे छोटे टुकड़ों में चाकू से काट लेंगे। अगर आप इसे मिक्सी में नहीं पीसना चाहते हैं या फिर आपके पास मिक्सी नहीं है तो आप इसे ग्रेटर से ग्रेट कर कर भी तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक मिक्सर जार ले लिया है और इसके टुकड़ों को हम इसमें डाल देंगे। तो आपको छोटे छोटे टुकड़े करने हैं जिससे कि ये बहुत ही आसानी से पिस जाए और इसे हमें मिक्सी में थोड़ा रोक रोक कर चलाना है जिससे कि यह बहुत ही बढ़िया से पिस कर तैयार हो। तो आप अगर इसे बहुत ही अच्छे से पीसना चाहते हैं और इसमें से ऑयल रिलीज़ ना हो ऐसा आप चाहते हैं तो इसे आपको इस गोले को फ्रीज़ में रख लेना है दो से तीन घंटे के लिए, जिससे कि ये थोड़ा ठंडा हो जाए और फिर आप इसको मिक्सी में पीस ले तो इससे भी बहुत ही बढ़िया ये पीस कर तैयार होता है और इसमें से ऑयल रिलीज़ भी नहीं होता है। मिक्सी में पीसने से जो एक गोला है हमारा जल्दी से पीस कर तैयार हो जाता है। आप चाहें तो इसे ग्रेट भी कर सकते हैं। अब इसे हम मेजर कर लेते हैं जिससे कि जब हम इसका khopra pak बनाएँ तो ये बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हो। तो यहाँ पर मैंने इसे मेजर कर लिया है और मेजर करने के लिए मैंने एक कटोरी को सेट किया है। आप कोई भी एक कटोरी को सेट कर लें और फिर सारा मेज़रमेंट आप उसी से ले लें, जिससे कि जब आप इसका khopra pak बनाएँ तो ये बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हो। तो मैंने इसे नाप लिया है और ये दो कटोरी है तो यहाँ पर हम एक कटोरी चीनी लेंगे जिससे कि जो हमारा ये पाक है बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हो। अब हम एक ट्रे ले लेंगे जिसको हम पहले से ही ग्रीस कर कर रख लेंगे। आप यहाँ पर थाली या कुछ और भी जिसमें आप सेट करना चाहें उसे ले सकते हैं, जिससे कि जब हम इसे सेट करें तो ये जल्दी से सेट हो जाए। तो ये तैयारी हमें पहले से ही करके रखनी है। अब हम गैस पर एक पैन रख लेंगे और जो हमने ये गोले को पीस कर रखा था उसे डाल लेंगे। इसे हमें लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए भून लेना है, जिससे कि जो हमारी ये khopra pak है लंबे समय तक ख़राब भी ना हो और इसका जो टेस्ट है और भी बढ़ जाए। यहाँ पर हमने कोई भी घी का इस्तेमाल नहीं किया है, बिना घी के ही हमने इसे ऐसे ही ड्राई रोस्ट कर लिया है, जिससे कि ये बहुत ही बढ़िया भुनकर तैयार होगा और खाने में भी टेस्टी होगा। तो इसे हमें एक से दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए भून लेना है, जिससे कि ये नीचे से जले नहीं, क्योंकि ये बहुत ही जल्दी जल जाता है। तो हमें इसे लो फ्लेम पर भूनना है और अगर ये जल गया तो ये खाने में कड़वा होगा और उसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो हमें बस ऐसे ही लगातार चलाते हुए भूनना है और ध्यान भी देना है कि अगर जैसे ही नीचे से जलने लगे तो आपको गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देना है ताकि इसे भूनते हुए मुझे यहाँ पर दो मिनट हो गए हैं और जो हमारा ये नारियल का बुरादा है, ये भी भुनकर तैयार हो गया है। तो बस इसे हम एक प्लेट में या थाली में निकाल कर अलग रख लेंगे और इसी पैन को हम फिर से गैस पर रखेंगे। इसमें डालेंगे हम आधे कटोरी पानी। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी चीनी ली है तो चीनी का आधा हम पानी लेंगे। चीनी को हमें अच्छे से घुलने तक पका लेना है और इसे हमें लगातार चलाते हुए चाशनी को तैयार करना है। ये चाशनी बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है तो हमें यहाँ पर ध्यान देना है कि चाशनी ज़्यादा गाढ़ी ना हो जाए। यहाँ पर सिर्फ हमें एक तार की चाशनी बनाकर तैयार करनी है। अगर हम चाशनी को एक तार की ना बनाकर दो तार की बना देंगे तो जो हमारी जो पाक है वो थोड़ा टूटने लगेगा और थोड़ा सख्त भी हो जाएगा। तो हमें यहाँ पर एक तार की चाशनी बनानी है और बीच बीच में चेक भी करते रहना है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक तार आसानी से बन रहा है। तो बस इसी स्टेज पर हम इसमें जो हमने गोले को पीस कर रखा था उसे डाल लेंगे और इसे अच्छे से हम मिला लेंगे। तो यहाँ पर हमें जल्दी जल्दी से ये काम करना और गैस की फ्लेम को हमें लो रखना है क्योंकि चाशनी एक तार की हो गई तो इसे दो तार की बनने में टाइम नहीं लगता है। तो बस इसे जल्दी जल्दी हमें मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने पाँच से छः काली मिर्ची और दो इलायची को छीलकर उसे दरदरा सा कूट लिया है और उसे भी इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो यहाँ पर काली मिर्ची को स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन अगर किसी किसी को मीठा ज़्यादा खाना पसंद नहीं होता है तो आप इसमें काली मिर्ची डालेंगे तो उससे जो इसका टेस्ट है वो बैलेंस हो जाता है। तो बस इसे अच्छे से मिला लेंगे और जैसे ये इकट्ठा होने लगे उसी स्टेज पे हम इसे ट्रे में निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि जो मिश्रण है वो इकट्ठा होने लगा। बस इसी स्टेज पे हम इसे ट्रे में निकाल लेंगे। तो ट्रे को आपको पहले से ही घी से ग्रीस करके रखना है, जिससे कि जब आप इस, इसे सेट करें तो ये जल्दी से, क्योंकि ये बहुत ही जल्दी सेट हो जाती है। तो बस इसे फटाफट से हम सेट कर लेंगे और स्पैचुला से इसे दबा दबा कर हम अच्छे से सेट करेंगे और इसे हम 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। 10 मिनट बाद हम इसे कट कर लेंगे। आप चाहे तो ज़्यादा टाइम के लिए भी इसे छोड़ सकते हैं, लेकिन ये 10 मिनट में ही सेट हो जाती है। बहुत ही जल्दी बनकर तैयार होती है ये टेस्टी सी बर्फ़ी। तो यहाँ पर 10 मिनट हो गए हैं और जो हमारी बर्फ़ी है वो सेट हो गई, लेकिन ये थोड़ी अभी गर्म है तो इसी स्टेज पर हम इसे निकाल लेंगे। अगर आपको ज़्यादा टाइम हो जाता है और ये ठंडी हो जाती है तो आप इसे थोड़ा गैस के ऊपर हल्का सा गर्म कर ले, जिससे कि जो नीचे का घी है वो मेल्ट हो जाएगा और आपकी बर्फ़ी है बहुत ही आसानी से निकल जाएगी। आप देख सकते हैं कि कितने आसानी से निकल गया है। अगर आप चाहें तो इसे ट्रे में ही कट कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर इसे बोर्ड पर कट कर लिया है, जिससे कि ये बहुत ही बढ़िया से कट कर तैयार हो। तो इस ये अभी हल्का गर्म है तो ये बहुत ही आसानी से कट हो जाता है। अगर आप चाहें तो इसे पहले जब ये हल्का गर्म हो उसी समय इसमें निशान लगा लें, जिससे कि ये आसानी से कट हो जाए।
जब ये थोड़ा सेट हो जाता है तो थोड़ा हार्ड हो जाता है तो इसे हमें थोड़ा सा ऊपर से दबाते हुए कट कर लेना है। और ऐसे ही मैंने पूरा जो हमारा ये पाक है इसे काट कर तैयार कर लिया है। और देखिए आप कितनी बढ़िया पाक बनकर तैयार हुआ है। आप देख सकते हैं कि कितना बढ़िया khopra pak बनकर तैयार हुआ है। तो कभी-कभी क्या होता है, हमारा जो khopra pak होता है या तो वो बहुत ही सॉफ्ट हो जाता है या फिर बिखर जाता है। तो हम जो हमारी जो यहाँ पर गलती होती है, हमारी जो चाशनी है वो परफेक्ट तरीके से बनकर तैयार नहीं होती है। अगर आप चाशनी को अच्छे से बनाकर तैयार करेंगे तो जो आपका पाक है वो भी बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होगा। तो बस इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं और लीजिए तैयार हो गया हमारे ये janmashtami special khopra pak.